Hello friends, good evening to all of you. स्वागत है आपका हमारे चैनल BTEUP Study Point में। दोस्त हम यहाँ पे बात करेंगे पॉलिटेक्निक के एंट्रेंस एग्जाम से रिलेटेड जो आपकी क्लासेस चल रही थी biology की, जो कि यहाँ पे दोस्त लगातार आपको क्लासेस प्रोवाइड कराए जा चुके हैं और इसकी जो टाइमिंग है वो आपकी इवनिंग में छः से सात के बीच में आपको इसकी क्लासेस देखने को मिलती है। तो जितने भी दोस्त यहाँ पे नए स्टूडेंट जुड़े हुए हैं, सभी लोग दोस्त अभी तक आपने हमारे चैनल BTEUP Study Point को सब्सक्राइब नहीं किया है तो अभी सब्सक्राइब कर ले, ताकि दोस्त आपको क्लासेस का वीडियो लगातार मिल सके। आज दोस्त हम बात करेंगे बहुत से इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। जैसा कि दोस्त मैंने आपको बताया था कि बहुत से जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम जो कि आज मैं यहाँ पे आपको बताऊंगा, और बहुत ढेर सारे मैं आपको biology के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन भी बताऊंगा। इससे पहले दोस्त मैं आपको बता दूं, अगर आपको इसका पीडीएफ भी चाहिए तो आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन करें, जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दे रहा हूं। और जिस भी स्टूडेंट को कोई भी प्रॉब्लम होती है या समस्या होती है तो वो आप हमारे व्हाट्सएप नंबर पर मैसेज कर सकते हैं। जितने भी स्टूडेंट हैं वे सभी लोग यहाँ पे वीडियो को एंड तक देखिएगा, ताकि आपको एक एक चीज़ें अच्छी तरीके से समझ में आ जाए। तो दोस्त यहाँ पे हम पहले सबसे फर्स्ट पॉइंट पे बात करेंगे कि कुछ जीवधारियों के वैज्ञानिक नाम। आपने सुना होगा वैज्ञानिक नाम एंट्रेंस एग्जामिनेशन में दोस्त बहुत बार वैज्ञानिक नाम आपसे पूछा गया है और बहुत बार बार पूछा जाता है, इसलिए दोस्त आपको वैज्ञानिक नाम पता होना जरूरी है। इसलिए दोस्त यहाँ पे हम बहुत से ऐसे क्वेश्चन लाए हुए हैं जिसका वैज्ञानिक नाम आपको बताएंगे। तो पहला है दोस्त यहाँ पे मनुष्य मैन का है, ये आपका होमो स्पिन्स, ठीक है, क्या है? होमो स्पिन्स, जो कि मनुष्य का वैज्ञानिक नाम है। आगे दोस्त यहाँ पे नेक्स्ट बात करते हैं यहाँ पे मेढक, जिसको फ्रॉग राना टिग्रिना, इसको इसका जो वैज्ञानिक नाम है क्या है? राना टिग्रिना। बिल्ली की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं कैट की, तो कैट का है फेनिस फामिलिसियस, क्या है दोस्त? फेनिस फामिलिरिस, क्या है? फेनी फामिलिरिस, ये आपका डॉग का है। अगर दोस्त यही हम बात करें यहाँ पे कैट की, तो ये आपका क्या है? फेलिस डोमेस्टिका, क्या है दोस्त? फेलिस डोमेस्टिका, ये आपका बिल्ली का है। डॉग का जो है वो क्या है? कैनिस फामिलिरिस, ठीक है, ये आपका कुत्ता का है। अगला दोस्त यहाँ पे गाय की बात करते हैं, तो गाय का जो है वो क्या है? बॉस इंडिक्स, क्या है? बॉस इंडिक्स, ये आपका गाय का वैज्ञानिक नाम है। अगला यहाँ पे बात करते हैं मक्खी की, मक्खी का जो वैज्ञानिक नाम है क्या है? ये आपका मॉस्का डोमेस्टिका, क्या है दोस्त? मॉस्का डोमेस्टिका, जो कि मक्खी का वैज्ञानिक नाम है। आम की बात करते हैं दोस्तों, आप सभी लोगों को आम का तो पता होगा, इसका क्या है? मैंगीफेरा इंडिका, क्या है दोस्त? मैंगीफेरा इंडिका, जो कि आम का वैज्ञानिक नाम है। अगला दोस्त यहाँ धान की बात करते हैं, राइस की, तो इसका जो वैज्ञानिक नाम है क्या है? इसका नाम है ओरिजा सातिवा। क्या है दोस्त? ओरिजा सातिवा इसका वैज्ञानिक नाम है। बात करते हैं वीट की, यहाँ पे गेहूं की बात करते हैं तो गेहूं का जो वैज्ञानिक नाम है वो क्या है? ट्रिटिकम एस्टियो। क्या है दोस्त? ट्रिटिकम एस्टियो, जो कि इसका वैज्ञानिक नाम है। अगला दोस्त मटर की यहाँ पे बात करते हैं, पी की, तो इसका जो वैज्ञानिक नाम है ये क्या है? ये आपका पीजम स्टेविस। क्या है? पीजम स्टेविम, ठीक है। चना की दोस्त बात करते हैं यहाँ पे ग्राम की, तो इसका जो है सीजर आरेंटिनम। क्या है? सीजर आरेंटिनम इसका वैज्ञानिक नाम है चना की। मटर का क्या है? ये आपका पिज्म स्टेवियम, ठीक है। चना का क्या है? चना का आपका सीजर आरेंटिनम, ठीक है। अगला यहाँ पे सरसों की बात करते हैं तो सरसों का जो वैज्ञानिक नाम है क्या है? ब्रेसिका कंप्रेस्ट्रिस। क्या है? ब्रेसिका कंप्रेस्ट्रिस। इसका दोस्त मैं आपको पीडीएफ आपको टेलीग्राम चैनल पर प्रोवाइड कर दूंगा, वहां पे आप नहीं जुड़े हैं तो जल्द से जुड़िए ताकि आपको पीडीएफ मिल सके। चल देंगे दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे है, सभी क्वेश्चन दोस्त आपके लिए वेरी इंपॉर्टेंट है, इसलिए सभी क्वेश्चनों को आप ध्यान से देखिएगा एक एक क्वेश्चन को। अगला क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे, किसके बीजाणु दवा के रूप में प्रयोग किए जाते हैं? तो उस बीजाणु का क्या नाम है? लाइकोपोडियम। क्या है दोस्त? लाइकोपोडियम, जो कि बीजाणु के रूप में प्रयोग किए जाते हैं। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, किसे जैव उर्वरक के रूप में प्रयोग किया जाता है? तो जैव उर्वरक के रूप में एजोला को प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्त है यहाँ पे, सबसे अधिक क्रोमोसोम किसमें पाया जाता है? तो सबसे अधिक क्रोमोसोम टेरिडोफाइटस में पाया जाता है। किसमें दोस्त? टेरिडोफाइटस में सबसे अधिक क्रोमोसोम पाया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं परंतु बीज नग्न रूप में पौधों पर लगे रहते हैं? तो किस वर्ग के पौधों में बीज बनते हैं जो कि बीज नग्न रूप से पौधों पर लगे ही रहते हैं? आपने देखा होगा दोस्त यहाँ पे बहुत से ऐसे बीज होते हैं जो कि पेड़ तो बन जाते हैं लेकिन उसके बीज जो होते हैं वो आपके ऊपर दिखाई देते हैं। बरसात में दोस्त आपने बहुत से पेड़ ऐसे देखे होंगे जिसके बीज आपको जो जड़ है वो तो त-, जो जड़ है वो मिट्टी में रहेगा और जो ऊपर का भाग है वो आपका दिखता रहेगा, लेकिन फिर भी उसमें आपका बीज भी वहाँ पे दिखता रहेगा जिससे कि वो तना आपका निकला हुआ है। तो इस वर्ग के जितने भी पौधे आते हैं उसे हम बोलते हैं जिम्नोस्पर्म। क्या बोलते हैं दोस्त? जिम्नोस्पर्म बोलते हैं, जो कि पौधों में जो बीज बनता है परंतु जो क्या होता है बीज नग्न रूप से पौधों पर लगे होते हैं। बात करते हैं दोस्त यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, जीवित जीवाश्म किसे कहा जाता है? तो ये आपका साइकस जिंगो बाइवोला व मेटारिसोकोवा को, किसे? मेटासिकोवा को कहा जाता है जीवित जीवाश्म। अगले क्वेश्चन की ओर चलते हैं दोस्त। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, जिम्नोस्पर्म पौधों में भ्रूण पोष कब बनता है? तो ये आपका निषेचन क्रिया से पहले बनता है भ्रूण पोष। ठीक है, अगले क्वेश्चन के दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, चिलगोजा में खाया जाने वाला भाग कौन सा है? तो इसका चिलगोजा का आप क्या यहाँ पे संपूर्ण बीज जो है वो आपका खाया जाने वाला पदार्थ है। यहाँ पे दोस्त मैं आपको जो भी क्वेश्चन बता रहा हूँ ये आपका बेसिक कॉन्सेप्ट है। किसका दोस्त? biology का बेसिक कॉन्सेप्ट है। इसलिए दोस्त एक एक क्वेश्चन को आप बहुत ही अच्छी तरीके से ध्यानपूर्वक देखिएगा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त। यहाँ पे अगला क्वेश्चन है, क्रिसमस वृक्ष एरोकेरिया क्या है? तो ये आपका एक प्रकार का जिम्नोस्पर्म है। क्या है दोस्त? ये आपका जिम्नोस्पर्म वर्ग के अंतर्गत आता है, जो आपका क्रिसमस वृक्ष अर्थात एरोकेरिया जो वृक्ष है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अंडाशय विहीन पुष्पोद्भिद क्या है? तो ये आपका जिम्नोस्पर्म्स क्या है? जिम्नोस्पर्म्स जो है वो आपका अंडाशय विहीन पुष्पोद्भिद है। अगले क्वेश्चन के दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, संसार के सबसे लंबे पौधे किससे संबंधित है? तो ये आपका जिम्नोस्पर्म से संबंधित है, जितने भी संसार के सबसे लंबे पौधे होते हैं। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, जिम्नोस्पर्म का मेवा किसे कहा जाता है? तो चिलगोजा को जिम्नोस्पर्म का मेवा कहा जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, कोलेराइड जड़ किसमें पाई जाती है? तो ये आपका साइकस में पाई जाती है कोलेराइड जड़ें। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे बड़ा बीजाणु किसमें होता है? तो ये आपका साइकस में होता है सबसे बड़ा बीजाणु। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, चिलगोजा किससे प्राप्त होता है? तो ये आपका पाइनस से प्राप्त होता है। किससे दोस्त? पाइनस से प्राप्त होता है चिलगोजा। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, साबूदाना सागो किससे बनाया जाता है? तो ये आपका साइकस से बनाया जाता है। किससे बनाया जाता है दोस्त? साइकस से बनाया जाता है, जो आपका साबूदाना होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, दमा एवं खांसी के रोगों में काम आने वाली औषधि इफेड्रिन किससे प्राप्त की जाती है? तो ये आपका इफेड्रा नामक पौधे से प्राप्त की जाती है, जो कि दवा और खांसी के रोगों में इसका इलाज के लिए प्रयोग किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, कौन एक जीवित जीवाश्म कहलाता है? तो उसका जीवित जीवाश्म का क्या नाम है? जिंकगो। क्या नाम है दोस्त यहाँ पे? जिंकगो नाम है, जो कि एक जीवित जीवाश्म कहलाता है। ठीक है, अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, विषाणु किसमें वृद्धि करता है? तो विषाणु जीवित कोशिका में वृद्धि करता है। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे है, अगला क्वेश्चन, साइनोबैक्टीरिया को और किस नाम से जाना जाता है? तो साइनोबैक्टीरिया को नील हरित शैवाल के रूप में जाना जाता है। इसमें दोस्त यहाँ पे आपको पॉइंट भी दिया हुआ है कि बरसात के दिनों में जमीन हरे रंग की दिखने लगती है तथा यह फिसलन वाली हो जाती है। इसे ही क्या कहते हैं, जमीन में नील हरित शैवाल उग जाते हैं, जिसके कारण ऐसा होता है, जिसका एक और भी नाम क्या है, साइनोबैक्टीरिया है। आपने देखा होगा दोस्त यहाँ पे बरसात के मौसम में कुछ जगह आपको चिकने ग्रीन दिखाई देते हैं, ठीक है। तो उसका आपका जो कारण है, उसका जो कारण है यहाँ पे वो आपका क्या है, नील हरित शैवाल, ठीक है। तो इसका आपका जो साइनोबैक्टीरिया का किस नाम से जाना जाता है, तो उसे आपका नील हरित शैवाल के भी नाम से जाना जाता है। बात करेंगे दोस्तों हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की ओर। अगला क्वेश्चन है, चौपायों में एंथ्रेक्स रोग किसके कारण होता है? तो ये आपका जीवाणुओं के कारण होता है। जो आपका एंथ्रेक्स रोग होता है चौपायों में, ये आपका जीवाणुओं के कारण होता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करेंगे। अगला क्वेश्चन है, हैजा रोग का कारण जीवाणु है, यह किसने सिद्ध किया? तो यह आपका रॉबर्ट कोच साहब ने सिद्ध किया कि जो हैजा रोग है इसका जो कारण है, रीजन है, ये क्या है, जीवाणु है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, तंबाकू की पत्ती में सुगंध एवं स्वाद बढ़ाने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? आपने जो दैनिक जीवन में प्रयोग होते हैं तंबाकू, इसकी जो पत्तियों में आपके देखे तो बहुत से सुगंधित होते हैं। वास्तव में दोस्त जो तंबाकू होते हैं इसमें किसी भी प्रकार का सुगंध नहीं होता, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, सुगंध और स्वाद इसका बढ़ाने के लिए इसमें कुछ मिलाया जाता है। इसका क्या उपयोग किया जाता है, तो उसमें आपका बेसिलस मेगाथेनियम माइकोकोलस का प्रयोग किया जाता है। किसका दोस्त? बेसिलस मेगाथेनियम माइकोकोकस का प्रयोग किया जाता है, जो कि तंबाकू की पत्ती में स्वाद और सुगंध में उसके विस्तार बढ़ाव किया जाता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, नींबू का कैंकर रोग किस जीवाणु द्वारा होता है? तो नींबू का जो कैंकर रोग है ये आपका जैंथोमोनास सिट्री, कौन से, जैनमोनास सिट्री नामक जीवाणु से होता है। कैंकर रोग किस जीवाणु से होता है, उस जीवाणु का नाम क्या है? तो उस जीवाणु का आपका नाम है जैंथोमोनास सिट्री। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे। अगला क्वेश्चन है, हाइड्रोफाइट किसे कहते हैं? तो हाइड्रोफाइट एक जलीय पौधे को कहते हैं। अगले दोस्त यहाँ पे क्वेश्चन की बात करते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भाग भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती हैं? फिर से आप क्वेश्चन को समझिए, मूलांकुर के अतिरिक्त पौधे के किसी भी भाग से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती है? तो ये आपका अपस्थानिक मूल कहलाती हैं। क्या कहलाती है दोस्त? अपस्थानिक मूल कहलाती हैं। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त, यहाँ पे रेडिकल मूलांकुर से विकसित होने वाली जड़ें क्या कहलाती हैं? तो ये आपकी मूसला जड़ें कहलाती हैं जो कि मूलांकुर से विकसित होती हैं। आपने देखा होगा बहुत से जड़ों के बीच में भी जड़ निकल, इससे ही दोस्त यहाँ पे मूलांकुर कहा गया है। और इससे जो विकसित होने वाली जड़ों का नाम क्या है? तो इसे हम मूसला जड़ के नाम से भी जानते हैं। एक एक क्वेश्चन दोस्त आप समझिएगा, एक एक क्वेश्चन, ताकि दोस्त आपका जो कॉन्सेप्ट है वो क्लियर रहे यहाँ पे। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे है, श्वसन मूल किसमें मिलती है? तो श्वसन मूल आपका जूसिया में मिलती है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं, डहलिया की जड़ें कैसी होती हैं? तो डहलिया की जड़ें जो हैं वो आपके कंदिल तथा पुलकित होती हैं। कैसे दोस्त? डहलिया की जो जड़ें होती हैं वो आपकी कंदिल तथा पुलकित होती हैं। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, ऊपरी रोही मूल किसमें मिलती है? तो ये आपका आर्डिक्स में मिलती है। किसमें दोस्त? आर्किडिस में मिलती है ऊपरी रोही मूल। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, न्यूमेटाफोर्स अर्थात श्वसन मूल प्रायः किसमें मिलती है? तो ये आपका मैनग्रोव पादपों में मिलती है। जो आपका श्वसन मूल मिलती है किसमें मिलता है? मैनग्रोव पादपों में मिलता है। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, अवस्तंभ मूल जिसे स्टील रूट किसमें पाई जाती है? तो स्टील रूट आपका गन्ने में पाई जाती है। इसका जो आंसर होगा क्या होगा? गन्ना होगा। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं, वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, मक्का, ज्वार तथा गन्ने में कैसी जड़ें पाई जाती हैं? तो इसमें आपका अवस्तंभ मूल जड़ें पाई जाती हैं। अगले क्वेश्चन की दोस्त यहाँ पे बात करते हैं। अगला क्वेश्चन है, परजीवी पौधे अपने पोषक से किस अंग द्वारा भोजन का अवशोषण करते हैं? तो चुस्कांग द्वारा। ठीक है, जो परजीवी पौधे होते हैं वो पोषण किस अंग द्वारा करते हैं? तो चुस्कांग द्वारा भोजन ग्रहण करते हैं। तो आशा करते हैं दोस्त कॉन्सेप्ट आपको समझ में आ रहा है। वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त अभी तक आप एक प्यारा सा कमेंट करके जरूर जय हिंद करके जरूर बताइएगा, ताकि दोस्त हमें पता चल सके आपको वीडियो क्लासेस समझ में आ गए। बात करेंगे दोस्त हम यहाँ पे अगले क्वेश्चन की। तो अगला क्वेश्चन है, ब्रायोफाइलम में पौधों का प्रसारण होता है। तो ब्रायोफाइलम में पौधों का प्रसारण किस कारण होता है? तो ये आपका पत्तियों के द्वारा होता है। किसके द्वारा होता है दोस्त? पत्तियों के द्वारा होता है। किसमें? ब्रायोफाइलम में। अगले क्वेश्चन है दोस्त यहाँ पे मूल रोम होते हैं। तो मूल रोम क्या होते हैं? ये आपका एक कोशिकीय होते हैं। जो आपके मूल रोम होते हैं ये आपके एक कोशिकीय होते हैं। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे देखते हैं। अगला क्वेश्चन मैंने अभी आपको बताया जस्ट कि गेहूं, मक्का, ज्वार और बाजरा, ये सभी जो जड़ें होती हैं कैसी होती हैं, अपस्थानिक जड़ें होती हैं। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे था इपीब्लेमा पाया जाता है, तो इपीब्लेमा किसमें पाया जाता है, तो वो आपका जड़ में पाया जाता है इपीब्लेमा। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे, परवल तथा शकरकंद के पौधों का प्रसारण होता है, तो इसमें जो पौधों का प्रसारण किसके द्वारा होता है, तो जड़ों के द्वारा इसमें प्रसारण होता है पौधों का। अगला क्वेश्चन देखते हैं दोस्त यहाँ पे, अगला क्वेश्चन है, अगला क्वेश्चन है शकरकंद तथा परवल का प्रसारण किस विधि द्वारा किया जाता है, तो ये आपका रूट कटिंग विधि द्वारा किया जाता है। अगला क्वेश्चन दोस्त यहाँ पे लास्ट क्वेश्चन है, स्तंभ मूल क्या होती है? स्तंभ मूल क्या होती है दोस्त, ये आपकी अपस्थानिक जड़ें होती हैं जिसे स्पंद मूल के नाम से भी जाना जाता है, जिसे हम प्रॉप रूट के नाम से भी जानते हैं। तो आज के लिए दोस्त बस इतना ही, मिलेंगे दोस्त हम नेक्स्ट क्लासेस में। आशा करते हैं वीडियो अच्छा लगा हो, वीडियो अच्छा लगा हो दोस्त वीडियो को लाइक करिएगा और एक प्यारा सा कमेंट जय हिंद करके आप हमें ज़रूर बताइएगा। वीडियो देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।